इसका आर्थिकी और पुरस्कार वाला पोर्शन बाकी है तो उसको करेंगे आज, आर्थिकी कर लेंगे, फिर पुरस्कार कर लेंगे, ठीक है, फिर कॉम्बिनेशन करके पूरा एक साथ दे देंगे और फिर हम चलेंगे जो व्याख्यायित पोर्शन है इसका उसमें, ठीक है। तो डिटेल्ड भी हम इंफॉर्मेशन जितनी भी है, इस मैगजीन को मैंने कहा है तो मैं इसको करवाऊंगा, प्लेलिस्ट में आपको इसके सारे वीडियोस मिलेंगे। आर्थिक परिदृश्य देख लेते हैं संक्षिप्त की। दिसंबर 2023 में किस भारतीय bank ने देश में सौर परियोजनाओं को बढ़ावा देने के लिए, ध्यान रखिए, किस भारतीय bank ने देश में सौर परियोजनाओं को बढ़ावा देने के लिए जर्मन विकास bank के साथ 70 मिलियन यूरो, जो कि लगभग 630 करोड़ रुपए होता है, कि लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किया? तो किसने? स्टेट bank ऑफ India ने। दिसंबर 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए श्रीलंका को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता प्रदान की? तीन सौ सैंतीस मिलियन डॉलर की। जो महत्वपूर्ण होगा मैं बताता जाऊंगा कि ये महत्वपूर्ण है। बजट और आर्थिक समीक्षा और विभिन्न आंकड़े जो अर्थव्यवस्था के हैं उसके लिए मैं अलग से वीडियो आप लोगों को दूंगा, ठीक है। दिसंबर 2023 में विश्व bank द्वारा जारी प्रवासन और विकास रिपोर्ट 2023, सबसे पहले ये जानना ये महत्वपूर्ण है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि रिपोर्ट जारी किसने की, प्रवासन और विकास रिपोर्ट 2023, तो विश्व bank ने। इसके अनुसार वर्ष 2023 में प्रवासियों से धन प्राप्ति रेमिटेंस के मामले में कौन सा देश पहले स्थान पे अर्थात शीर्ष पर है? भारत है। कितना रेमिटेंस प्राप्त हुआ भारत को? 125 बिलियन डॉलर। इस मामले में मैक्सिको दूसरे स्थान पे है सड़सठ बिलियन डॉलर के साथ, चीन तीसरे स्थान पे है, फिलीपींस चौथे पे है और इजिप्ट या मिस्र पांचवें स्थान पर है। हाल ही में किस bank ने मास्टर कार्ड के सहयोग से युवा केंद्रित पहला स्वाइप क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो आईडीएफसी फर्स्ट bank ने इसको लॉन्च किया है। इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है ये। हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम की पहली डेल्टा रैंकिंग में शीर्ष स्थान किस ब्लॉक को मिला है? तो तेलंगाना की तिरयानी कुमरम भीम ब्लॉक को शीर्ष स्थान मिला है इस ब्लॉक को, ठीक है। नवंबर 2023 के आखिरी सप्ताह में जारी स्विस bank, ये आप कुमरम भीम जो गांव है तेलंगाना का, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है फैक्ट। नवंबर 2023 के आखिरी सप्ताह में जारी स्विस bank की यूबीएस बिलेनियर एम्बिशंस रिपोर्ट 2023 में भारत में अरबपतियों की संपत्ति में एक वर्ष में कितने प्रतिशत की कमी दिखाई गई? कितनी कमी हुई है? दस दशमलव नौ प्रतिशत। इस रिपोर्ट में भारत में अरबपतियों की संख्या एक सौ चौवन से घटकर एक सौ तिरपन तथा उनकी संपत्ति सात सौ पंद्रह दशमलव तीन अरब डॉलर से घटकर छह सौ सैंतीस एक अरब डॉलर हो गई। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है, लेकिन याद रखिए। नवंबर 2023 महीने में जीएसटी कलेक्शन 15 प्रतिशत बढ़ोतरी के साथ किस स्तर पर पहुँच गया? एक दशमलव छह आठ लाख करोड़, ये भी महत्वपूर्ण फैक्ट नहीं है। वह स्कीम जिसने हाल ही में कारपोरेट गवर्नेंस 2023 के उत्कृष्टता के लिए गोल्डन पिकाक अवार्ड जीता, ये महत्वपूर्ण है एचडीएफसी लाइफ ने। ठीक है, कारपोरेट गवर्नेंस 2023 के लिए उत्कृष्टता के लिए गोल्डन पिकाक अवार्ड जीता है। हाल ही में global rating agency S and P ने वर्ष 2024 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की विकास दर को पूर्व के 6 प्रतिशत से संशोधित करके या बढ़ाकर कितना कर दिया? 6.4 प्रतिशत कर दिया। यह महत्वपूर्ण है। वह राज्य जो हाल ही में अपने सभी जिलों में हॉल मार्किंग सेंटर खोलने वाला भारत का पहला राज्य बन गया, केरल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो पहला राज्य बना है अपने सभी जिलों में हॉल मार्किंग सेंटर खोलने वाला। 8 दिसंबर 2023 को जारी आरबीआई की त्रैमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा में आरबीआई के चालू वित्त वर्ष के लिए देश की आर्थिक वृद्धि दर कितना अनुमानित की गई है? इंपॉर्टेंट फैक्ट है सात प्रतिशत। ठीक, आरबीआई ने ये अनुमानित की है। 15 दिसंबर 2023 को समाप्त सप्ताह में भारत का कुल विदेशी मुद्रा भंडार पिछले 20 महीने के उच्च स्तर पर पहुंचकर कितना हो गया? 615.97 अरब डॉलर हो गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। भारत सरकार ने railway से जुड़ी किन दो कंपनियों को 12 अक्टूबर 2023 को देश की 15वीं और 16वीं नवरत्न कंपनी का दर्जा प्रदान किया? इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है, तो एक तो राइट्स लिमिटेड है, दूसरा इरकॉन है। ठीक है, इन दोनों को। ठीक, technical and economic service limited, RITES limited और इरकॉन। नवंबर 2023 में जारी वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग 2023 में भारत कुल बहत्तर यूनिकॉर्न के साथ रैंकिंग में किस स्थान पर है? तीसरे पोजीशन पर है। वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग 2023 में भारत तीसरे स्थान पर है। प्रतिष्ठित टाइम मैगजीन द्वारा सितंबर 2023 में जारी द वर्ल्ड बेस्ट कंपनीज की टॉप 100 सूची में शामिल एकमात्र भारतीय कंपनी कौन है? तो ये है इन्फोसिस। इसको चौसठवां स्थान मिला है। टाइम मैगजीन की पत, ये जारी सूची थी द वर्ल्ड बेस्ट कंपनीज की, टॉप 100 सूची निकली थी। इन्फोसिस को इसमें भारत की तरफ से उच्च स्थान मिला है, चौसठवां स्थान मिला है। और टॉप 100 में एकमात्र भारत कंपनी यही है, इन्फोसिस है। टाइम और स्टेटिस्टा द्वारा तैयार इस सूची की जो सूची अभी हमने बताई, शीर्ष चार कंपनियाँ क्रमशः कौन-कौन है? तो माइक्रोसॉफ्ट नंबर वन, दूसरे पे एप्पल, तीसरे पे अल्फाबेट, चौथे पे मेटा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये दोनों ही। नवंबर 2023 में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार किस भारतीय शहर में सर्वाधिक संख्या में महिला स्टार्टअप पाए जाते हैं?
तो किस भारतीय शहर में सर्वाधिक संख्या में महिला स्टार्टअप, तो अर्थात जिसकी जो महिलाएँ हैं वो सीईओ या मालिक हैं या संस्थापक, तो बेंगलुरु में। मोस्ट इंपॉर्टेंट। नवंबर 2023 में जकोटा, ये जकोटा लिखा है यहाँ पर, साफ नहीं दिख रहा होगा आप लोगों को, मैं बता रहा हूँ, जकोटा वित्तीय संस्थानों के लिए प्रौद्योगिकी का डिजिटल परिवेश तैयार करने वाला एक मंच है, ने एमएसएमई आर्थिक गतिविधि सूचकांक संपूर्ण किसके सहयोग से लॉन्च किया? क्या नाम है इसका? संपूर्ण सूचकांक का सिडबी के सहयोग से लॉन्च किया। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखिएगा। एक बार फिर मैं बता रहा हूं, नवंबर 2023 में जकोटा ने एमएसएमई आर्थिक गतिविधि सूचकांक संपूर्ण किसके सहयोग से लॉन्च किया? सिडबी के सहयोग से। नवंबर 2023 में किसे रिजर्व बैंक ऑफ India का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया? मनोरंजन मिश्रा को। नवंबर 2023 के प्रथम सप्ताह में बेंगलुरु में आयोजित India मैन्युफैक्चरिंग शो की थीम क्या थी? तो पहली बात कि नवंबर में कहां पर India मैन्युफैक्चरिंग शो आयोजित हुआ? तो बेंगलुरु में। Make in India make for the world इसकी थीम थी। प्रधानमंत्री ने दिसंबर 2023 में समाप्त होने वाली प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का विस्तार कब तक बढ़ाने की घोषणा की? तो पांच वर्षों के लिए बढ़ा दिया है, 2028 तक अभी योजना का विस्तार हो गया है। अक्टूबर 2023 में 16.1 मिलियन टन कार्गो संभालने वाला भारत का पहला बंदरगाह कौन बना? तो Adani Mundra port. Important fact है। भारत में डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म फिनटेक कंपनी फोन पे ने सितंबर 2023 में गूगल के प्ले स्टोर का भारतीय वर्जन किस नाम से लॉन्च किया है? Indus app store. <clears throat> Most important, किसने लॉन्च किया है? फोन पे ने। ठीक है, सितंबर 2023 में गूगल के प्ले स्टोर का भारतीय वर्जन, इसका क्या नाम है? Indus app store. हाल ही में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने किस फसल की नई किस्म पूसा 2090, यहां पर पूसा नहीं दिया हुआ है, ध्यान रखिए, पूसा 2090 और कहीं-कहीं 2090 भी लिखा गया है, तो ये धान की नई किस्म है। ओके, कंसर्न वर्ल्ड वाइड और जर्मनी के वेल्थ हंगर हेल्प द्वारा 12 अक्टूबर 2023 को जारी 125 देश, देखिए पिछली बार 121 देश थे, भारत का स्थान 107वां था, इस बार 125 देश इस रैंकिंग में शामिल हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में, और भारत को कितनी रैंक प्रदान की गई है? 111वीं। ठीक है, Financial action task force FATF द्वारा अक्टूबर 2023 में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट या निगरानी सूची से बाहर कर दिया गया? तो अल्बानिया को। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट। भारत सरकार 4 अक्टूबर 2023 को किस बोर्ड के गठन की अधिसूचना भारत सरकार ने जारी की? राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के गठन की अधिसूचना जारी की। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट। 15 दिसंबर 2023 को रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सेना के लिए 10 वर्ष की अवधि के लिए इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज की खरीद के लिए किस कंपनी के साथ तिरपन सौ करोड़ रुपए से अधिक का सौदा किया? एक बड़ा सौदा है, इसलिए महत्वपूर्ण है। भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बी ई एल के साथ। इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज भारी क्षमता वाली तोपों में इसका उपयोग किया जाता है। दिसंबर 2023 में केंद्र द्वारा जारी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई आधारित आंकड़ों के अनुसार देश में सर्वाधिक एफडीआई प्राप्तकर्ता राज्य कौन है? महाराष्ट्र है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, कितनी? अट्ठाईस हजार आठ सौ अड़सठ करोड़ की एफडीआई। भारतीय railway की ओर से पेंशन वितरित करने के लिए आरबीआई द्वारा दिसंबर 2023 में किस bank को अधिकृत किया गया? तो बंधन bank को। भारतीय railway की ओर से पेंशन वितरित करने के लिए, ठीक है, तो किस भारतीय railway की ओर से पेंशन वितरित करने के लिए रिजर्व bank ऑफ India के द्वारा बंधन bank को अधिकृत किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। 14 सितंबर 2023 को केंद्र सरकार ने किन तीन राज्यों के लिए फसल वर्ष 2023-24 में अफीम पोस्त की खेती के लिए लाइसेंसिंग नीति की घोषणा की है? अफीम पोस्त के लिए तो Uttar Pradesh, Rajasthan, Madhya Pradesh, most important fact है। 13 सितंबर 2023 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना को कब तक के लिए बढ़ाने की घोषणा की? यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 2023-24 से 2025-26 तक। सितंबर 2023 में क्रिप्टो विश्लेषण फर्म चैनलिसिस द्वारा जारी दुनिया के एक सौ चौवन देशों की ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2023 में 1.0 या एक के स्कोर के साथ किस देश को शीर्ष स्थान मिला है? तो भारत को इसमें शीर्ष स्थान मिला है, इसलिए अति महत्वपूर्ण है ये। ठीक है, क्रिप्टो विश्लेषण फर्म चैनलसिस द्वारा जारी दुनिया के एक सौ चौवन देशों की ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2023 क्रिप्टो करेंसी को एडॉप्ट करने के इंडेक्स में एक के स्कोर के साथ किस देश को शीर्ष स्थान मिला है? भारत को। 7 नवंबर 2023 को भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई द्वारा किस बॉलीवुड अभिनेता को यूपीआई सेफ्टी एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो अभिनेता पंकज त्रिपाठी को, कालीन भैया को। वैश्विक rating agency Moody's investor service ने दिसंबर 2023 में स्थिर दृष्टिकोण बनाए रखते हुए किस कंपनी के लिए बी ए एट टू रेटिंग की पुष्टि की है? रिलायंस इंडस्ट्रीज के लिए इतना महत्वपूर्ण नहीं है।
वह स्कीम जिसने हाल ही में कारपोरेट गवर्नेंस 2023 में उत्कृष्टता के लिए गोल्डन पिकाक अवार्ड जीता, ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं एचडीएफसी लाइफ ने। हाल ही में कौन सी कंपनी भारत में रक्षा परियोजनाओं में 100 प्रतिशत एफडीआई प्राप्त करने वाली पहली विदेशी कंपनी बन गई है? तो स्वीडन की Saab company S A A B. ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। अगस्त 2023 में रिजर्व बैंक ऑफ India द्वारा अनक्लेम्ड डिपॉजिट के लिए किस वेब पोर्टल को लॉन्च किया गया? उद्गम पोर्टल को। किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा। ध्यान रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, अनक्लेम्ड डिपॉजिट के लिए उद्गम नामक पोर्टल लॉन्च किया गया रिजर्व बैंक ऑफ India के द्वारा। यहाँ पर थोड़ा साफ नहीं दिख रहा होगा, कोई बात नहीं, मैं बोल दे रहा हूं आपको। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने CMERI central mechanical engineering research Durgapur द्वारा विकसित किस नाम के देश के पहले ई ट्रैक्टर को अगस्त 2023 में लॉन्च किया? क्या नाम है इसका भैया? तो इसका नाम है S C I R S C I R Prima P R I M A E T eleven, इसका पूरा नाम है S C I R Prima E T eleven. क्या है? ई ट्रैक्टर है जिसको केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने दुर्गापुर द्वारा, जो दुर्गापुर में सेंट्रल मैकेनिकल इंजीनियरिंग रिसर्च है, C M E R I है, इसके द्वारा विकसित देश के पहले ई ट्रैक्टर जिसका नाम S C I R Prima E T eleven है, इसको लॉन्च किया। नवंबर 2023 में भारत की जीडीपी पहली बार किस स्तर पर पहुंच गई? नवंबर 2023 में तो भारत की जीडीपी पहली बार 4 ट्रिलियन डॉलर पर पहुंच गई। अब ये माना जा रहा है कि अगले वर्ष तक भारत, अर्थात 2025 तक भारत 5 ट्रिलियन डॉलर की Economy बन जाएगा। बहुत तेजी से भारत इस स्तर तक पहुंचा है। 1 सितंबर 2023 से केंद्र सरकार ने किन राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में मेरा बिल मेरा अधिकार जीएसटी इनाम योजना की शुरुआत की है? केंद्र सरकार ने असम, गुजरात, हरियाणा, पुदुचेरी, दमन दीव और दादरा नगर हवेली में। इन पांच राज्यों, अर्थात चार राज्य हैं, नहीं तीन राज्य हैं, असम, गुजरात, हरियाणा और दो केंद्र शासित प्रदेश हैं, पुदुचेरी, दादरा नगर हवेली और दमन दीव। हाल ही में केंद्र सरकार ने उड़ीसा में किस नदी पर बारह हजार करोड़ रुपए का अंतर्देशीय जलमार्ग स्थापित करने की घोषणा की? ब्राह्मणी नदी पर बारह हजार करोड़ की। कितने? केंद्र सरकार ने। पत्रिका ग्लोबल फाइनेंस के द्वारा सितंबर 2023 में किसे वैश्विक स्तर पर शीर्ष केंद्रीय बैंकर ए प्लस रेटिंग प्रदान की गई? शक्तिकांत दास, जो भारत के हैं, आरबीआई के गवर्नर हैं। ग्लोबल फाइनेंस के द्वारा महत्वपूर्ण है। केंद्रीय सार्वजनिक उद्यम विभाग ने 26 अगस्त 2023 को सार्वजनिक क्षेत्र की किस कंपनी को नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया? तो राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स आरसीएफ को।
किस अमेरिकी कंपनी ने तेलंगाना में भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी स्थापित करने का निर्णय लिया है? कार्निंग इंक ने। बहुत महत्वपूर्ण, बहुत फ़ेमस कंपनी है ये। तो किस अमेरिकी कंपनी ने कहाँ पर? तेलंगाना में भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी स्थापित करने का निर्णय लिया कार्निंग इंक ने। जापान की हिताची कंपनी या हिटैची कंपनी की सहायक वह भारतीय कंपनी जिसने National Payment Corporation of India NPCI के साथ मिलकर भारत का पहला यूपीआई एटीएम 5 सितंबर 2023 को लॉन्च किया तो Hitachi payment services. Most important fact है, यूपीआई एटीएम पहला है तो जापान की हिटैची कंपनी की सहायक कंपनी है हिटैची पेमेंट सर्विस, इसने ये लॉन्च किया है। डिजिटल किराया भुगतान के लिए हाल ही में किस bank के द्वारा national first transit card launch किया गया? भारतीय स्टेट bank के द्वारा। डिजिटल किराया भुगतान के लिए किस bank के द्वारा national first transit card launch किया? भारतीय स्टेट bank के द्वारा। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। सितंबर 2023 में कनाडाई थिंक टैंकर या थिंक टैंक फ्रेजर इंस्टीट्यूट द्वारा जारी economic freedom of the world की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था वाले देशों के सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? सत्तासीवां स्थान है भारत का। कनाडाई थिंक टैंकर फ्रेजर इंस्टीट्यूट, ये कनाडा में स्थित एक संस्था है, थिंक टैंक है। इसके द्वारा इसके द्वारा जारी सूचकांक economic freedom of the world, इसकी वार्षिक रिपोर्ट है। इसके अनुसार दुनिया की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था वाले देशों में भारत सत्तासीवें स्थान पर है। सितंबर 2023 में किस म्यूचुअल फंड कंपनी ने भारत का पहला निफ्टी 500 लॉन्च किया? तो मोतीलाल ओसवाल म्यूचुअल फंड ने। तो भारत का पहला Nifty 500 ETF exchange traded fund है, इसको लॉन्च किया है मोतीलाल ओसवाल म्यूचुअल फंड ने। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। सितंबर 2023 में वायर एंड प्लास्टिक प्रोडक्ट एवं कंतार द्वारा जारी Kantar brands top 75 most valuable Indian brand report में किस भारतीय कंपनी ने लगातार दूसरे वर्ष भारत के मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड के रूप में अपना शीर्ष स्थान बनाए रखा? टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने, टीसीएस ने। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन याद रखिएगा। नवंबर 2023 में आईएसआर ने भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान ने अधिक उपज देने वाली काली मिर्च की किस किस्म को विकसित किया है? तो चंद्रा को। किसकी किस्म है? काली मिर्च की। ठीक, इंपॉर्टेंट फैक्ट है।
11 से 14 दिसंबर 2023 तक सत्तासी, सत्ताईसवें विश्व निवेश सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? नई दिल्ली में। सत्ताईसवां विश्व निवेश सम्मेलन था दिसंबर 2023 में। कहाँ पर आयोजन किया गया? नई दिल्ली में। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। हाल ही में रेजर पे India ने अपना पहला अंतरराष्ट्रीय भुगतान गेटवे किस देश में शुरू किया? मलेशिया में। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। एक जुलाई से 9 जुलाई 2023 तक बैंकिंग ऑन वर्ल्ड हेरिटेज प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में। यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। जुलाई 2023 में केंद्र सरकार ने उचित मूल्य पर पर्याप्त घरेलू उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए चावल के किस किस्म के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया? गैर बासमती सफेद चावल के किस्म पर। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। केंद्र सरकार ने उचित मूल्य पर पर्याप्त घरेलू उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए ऐसा किया, इसके निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया। अगस्त 2023 में सार्वजनिक क्षेत्र की किस कंपनी को देश की चौदहवीं नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया? तो ओएनजीसी विदेशी लिमिटेड को, चौदहवीं ये बनी थी। ठीक है, तीन अगस्त 2023 को भारत की किस नवरत्न कंपनी को देश की तेरहवीं महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया? तो ऑयल India लिमिटेड को, ऑयल India OIL को देश की तेरहवीं महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया। भारत ने 11 जुलाई 2023 से अपने किस पड़ोसी देश के साथ रुपए में द्विपक्षीय व्यापार की शुरुआत की? किसमें? रुपए में, डॉलर की जगह रुपए में, बांग्लादेश के साथ। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट। जुलाई 2023 में कौन सी भारतीय bank दुनिया की चौथी सबसे मूल्यवान bank बन गई? एचडीएफसी bank दुनिया की चौथी सबसे मूल्यवान bank बन गई। ठीक, तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब पुरस्कार वाला समाप्त करके फिर इन सबको मर्ज करके आपको दे देंगे, एक ही वीडियो में काम चल जाएगा। इसको आप लोग पढ़ते रहें चाहे तो, बाकी परीक्षा खबरी में तो बाकी सारी चीज़ें डिटेल में हैं ही। इस पत्रिका को भी डिटेल पूरा हम करवा देंगे, क्योंकि आपके जो दोनों एग्ज़ाम होने वाले हैं पीसीएस और आरओ के, वो मैक्सिमम जो कवर रहेगा current affairs, तो वो जुलाई से दिसंबर वाला ही रहेगा। ठीक है, तो ये पूरा जुलाई से दिसंबर तक इसमें सारी खबरें हैं, विस्तृत में है, विस्तार में है, तो उन पर हम चर्चा करेंगे आपसे। ठीक।